अब आप देखरें गैजिट टेक यूटूब चैनल आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं फीमी एक्सेट एसी जोगी गाइस शोमी का ड्रोन है और उसको साथ उसके वसस में रखा है टीजय मैविक एवर तो गाज इन दोनों काच हम कंपरेजन करेंगे वीडियो टेस्ट बस 10,000 के प्राइस गैप के डिफिरेंस में आते हैं तो बस घाइस मैं आपको जहीं बताओंगा इस वीडियो पूरे तो आप अगर अगर हमारे चैनल नहीं से स्कैप के तो प्लीज हमारे चैनल दोसरे स्काप कर जिएगा साथ लाइक भी गर जएगा माई वीडियो को चले स्टाट करते हैं वीडियो को बिने किस चाम के है तो तो सिल पेले हम स्टाटिंग करते हैं फिमी एकस एट से ड्रोन से जो की शो मी एमाए कंपनी का ड्रोन है तो यह यह फिर पहले बाइस की प्रेसिंगी बात कर लेते गया है donc यह यह दो आता आपका कि इंडिया में थोड़ा मुश्किल है में इंडिया में ट्रों मुष्किल और हों टॉर काम रही इंडिया में Mrs. के वेट की बात किजे तो इसकी आपको 790 ग्राम का वेट आइस ड्रोन का और इसकी मैक्स पीड आपको मिलेगी 64 किलो मेटर पर आर की अगर सैटलाइट की बात की जए तो इसमें आपको GPS प्लस क्रोना दोनों का सपोर्ट मिलका जिसके आप अच्छी पोशिशनी कर पाएंगे स्टोन के साथ और अगर रेंज की बात की जाए तो इसमें 5 km की रेंज मिल जाएगी और आपको ऐल्टीटूट 500 मिटर का मैक्सिम में अटीटूट की कितनी हाइज तक जापाएगा है वह मिल जाएगा आपको और इसमें बैटरी की बात की है तो 3900 MaH की मिलेगी बैटरी जो जो कि में अच्छा ड्रोन में रोन हम लोग खरीते हैं इसलिए जिसे आम लोग ऊपर के शौट सब्सक्राइब करता हूं तो कैमर में आपको इसका सेंसर मिल जागा 12 पिसल का जो कि 1.5.3 इंचेस का सेंसर है जो कि CMOS सेंसर एक तरह की को इसका अपर्चर मिल जाएगा F2.8 का और फील्ड ओफ यूए वो 78 डिगरी किया और आपको 100 तो 30 200 का मैंशिम आयो सो मिल जागा इसका शटर स्पीट की बात की जातुए इसमा आपको मिल जाएगा 8 से लेकर 1 बाइ का 8000 सेकंट का आपको शकर स्पी मिल जाए जाए और एगर फोर्ट रिगों कि बात कीज़ाए मैक्सिम तो आपको 4000 इन थी रूज वर्ग युड जाएगा और वीडियो दिस दॉख को मैक्सिम मेंय। प्रिजुशन मिलेगा 4-30 fps तक का और माक्सिमां बिट रेट की बात किया जो मिलेगा 4-30 fps पे 100 100 mbps का आपको बिट रेट पे मिल जाएगा और इसमें कोई भी इंटर स्टोज आपको नहीं मिलती इस वाले ड्रोन में जबकि उत्य जिए मिल जाती है और रिमोट की बात की जाएगा तो autop? सपोर्ट मिल जाएगा इसके रिमोट पे और रियल टाम वीडियो टास्रीशन की बात कीजिए डिसमें आपको 720P एट 30 fps पर रियल टाम वीडियो ट्रास्पिशन मिलेगा अप्टू 5 किलो मेटर तक का तो गाइस यह एक स्पेक्स की बात होगे फीमी इसे गाइस और बहुत सारी चीज जो आपको अपने फोटो में देखी लिए और भी स्पेक्स जो थे इसके है आपने फोटो में देखी होंगे तो गाइस अब हम बात करते हैं डी जय मैविक एर के वारेम डी जिय में इसली इंडिया में आपको आराम से मिल जाएगा जो कि इ देखाने की चीप प्राइस पर आप मैविक डीजय के ड्रोन कहां खरे सकते हो तो मेरी वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप मैंने वीडियो बना रखे आप उसको भी देख सकते हो और अब नेक्स की वेट की बात करते तो इस ड्रोन का वेट है 430 ग्राम और इसकी जो स् अब आप मिलती है 235 मिली आम और इसके आप टैम ले सकते हो 21 मिनट्स का तो इसकी एक डिस एड्वांटेश होगा कि 21 मिनट्स का आपको सिफ लाइट ताम मिलता है तो चले नेक्स अब बात करते हैं इसमें आपको गिंबल मिल जागा 3-axis इसमें आप टेल पैन रोल वाले सा अब गानिकल गिंबा अब गाइस में आते हैं केमरे पर तो इस एकमरे में आपको इसका अपर्चा मिल जागा सबसे पहले f 2.8 का और इसका फील ओफ यू हो 85 degree को इसमें आपको सेंसर मिल जागा 1.3 इंचे का CMOS सेंसर जिसमें आपको इफेक्टिव 12 MP एक्सल के इसमें इसम इसमें आपको 4000 x 3000 का मिलेगा और जो मैक्सिम वीडियो रिजॉलुशन वह मिलेगा आपको 4K 30fps तक और मैक्सिम बिट्रेट इसमें आपको मिलेगा 100 Mbps का और इसमें लेकिन एक फायदा है कि आपको इंटरन स्टों मिल जाएगी 8GB की जिससे आपके अगर आपके पास अगर नहीं है तब भी आप वीडियो रिगॉड करते हो वैसे जो भी खरीदेगा उसके वीडियो रिगाट तो हो गई और इसमें आपको वीडियो ट्रास्मिशन के अगर बात करें तो इसमें आपको 720p 30fps पे 4 km तक आप वीडियो ट्रास्मिट कर सकते हो तो वैस यह भी इस जोन क अपने की बात थी कि स्टीव थी इसमें इस ऑर प्रोश के बार हें थे बाहस ज्यादा पॉइंट के पास जादा किया प्रोश और कोंस की तो डीजे मैवी एर में आपको एक प्रोश मिलता है कि 68 km पर हर की इसकी स्पीड है जो कि बहुत अच्छी है और इसके पास ङाइस प तो इतना तू चली जाता है और फिमेक से बात किये तो इसमें आपको प्रहुज मलता है कि इसमें आपको 5 km की मतलब रेंज मिल जाती है जिससे आप 5 km तक आपने ड्रोन को अड़ा सकते होगा तो मुझे तल लगता कोई 5 km तक प्रहुता होगा और दीज मैं वी करेंगे जाता है फोल्ग को मेंटर भी नहीं है और गज अपको अच्छी बात है यही कौन हे डीज मैंवी के पास कि घाल इसके तस मिनिट का फरक है दोनों में तो इह बहूत बढ़ा नतर है और प्रहुते सखिया है इसके वाद यह प्राहँ है कि आपको मिल जाएगी ट्रोन में 8GB की अगर आपका अपने वीडियो रिपाड़ी ले सकते कंप्विटर में और यही गाइस फीम आपको कोई भी इंटरन स्ट्रोज नहीं मिलेगा आपको अलग्स मेमरी काड़ खरीद नहीं पड़ेगा उसका एक कॉण है तो दो दो पॉंट्स है तो मेरे साब तो का दो नहीं बैटर है और दोनों यह बहुत अच्छी है और गाइस बस गाइस आप एक काम कीजिए आप लोग वीडियो रिकॉर्डिग देखें जो मैंने रिकॉर्ड की आप इस वीडियो को देखिए आ और बात ब बेटर है अपने प्राइस रिंज के साफ चे तो फिमेक्सेटस सी बेस्ट हो रहेगा मेरी तरफ दे वट आप वीडियो कंपरेजन देखिए तब आप बताएगा कॉन से मेंटर है प्री तरफ आप बताएगा कॉन से नाप बताएगा बतागा। झाल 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 मेरा तो कॉन्फूजन यही है कि फिमी एक्सेट सी जो कि शोमी का ड्रोन है गाई जीतेगा क्योंगी दीजै मैं भी कियर गाई एक तो महंगा है जरूर बढ़िया फीचर से गाई बहुत अच्छी वीडर रिकॉर्डिंग मैं नहीं कहूंगा कि यह ड्रोन बेकार है बट अगर आप बिगिनर हो तो आपके लि लेवल नहीं हो तो आप लोग मैंविकेर से गांस रागते हो गाई आप किसी और ट्रिंग में जा रहे हो यह पिर अगर आप इसक्ते हो तो आपके ले सकते हो जाजान करें के लिए कि लिए लिक दोनों की दिर्खी डिस्क्रिप्शन में आप चैक आउट कर सकती हो वेंगो जाग उ ग। अधग इसा इस में आपके लेवगलाओ का яंप पूशनी कर सकते हो जागते हो मेल साव एंगप यज कर सिर्म सियों कर साहते हो यह को कर सकती हो एंग आपके हो जागते हो में आपके दिसक्ति हम एंग्यों के लिएक क्र शवित?